दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं राजस्थान बजट में युवाओं के लिए क्या घोषणाएँ की गई थी। इसके अलावा मेडिकल के जो अभ्यर्थी हैं, नर्सिंग के, पैरामेडिकल्स के, उनको निराशा हाथ लगी इस बजट से। लेकिन दोस्तों सिर्फ बजट भाषण हो जाने से या बजट पेश हो जाने से ऐसा नहीं होता कि बस ये एक तरीका था कि बजट में ही घोषणा हो तो वो चीज़ें धरातल पर आती हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये तो एक बजट एक तरीके का खाका है कि एक सालाना फाइनेंशियल ईयर में सरकार ये ये चीज़ करना चाहेगी। काफ़ी ऐसी चीज़ें होती हैं जो बजट में भी हो हो जाती हैं घोषणा, लेकिन फिर भी उनकी पूर्ति नहीं हो पाती, वो धरातल पर नहीं आ पाती। तो बजट कोई लास्ट ब्रह्मास्त्र नहीं है सरकारों के लिए कि भाई इसमें जो घोषणा हो गई वो सारे चीज़ें हो जाएंगी, इसमें घोषणा नहीं हुई वो सारे चीज़ें नहीं होंगी। तो दोस्तों आप लोगों ने बजट का तो ये पूरा का पूरा पेपर पढ़ ही लिया होगा, 120-25 पेज का है और इसमें अच्छा बजट है मेरे हिसाब से। लेकिन रोज़गार के लिए जो दो, दोस्तों जो चीज़ है, मेन मेन चीज़ आपको बताते हैं कि जो चिरंजीवी बीमा योजना है उसमें 10 लाख रुपए तक का कैशलेस इलाज यहाँ पर हो सकेगा। इसके अलावा काफ़ी सारे पीएससी, सीएससी यहाँ पर खोले जाएंगे, मेडिकल लाइन की हम बात करें, ठीक है। इसके अलावा मुख्यमंत्री चिरंजीवी दुर्घटना बीमा योजना, इसमें भी 5 लाख तक का दुर्घटना बीमा मिलेगा। इसके अलावा देखिए यहाँ पर ये चिकित्सालय खुलेंगे जिनकी बेड क्षमता को बढ़ाया गया है, 15 ऐसे ज़िले हैं, ठीक है दोस्तों। नर्सिंग महाविद्यालय 18 जिलों में खोले जाएंगे जिसमें मेनली बीएससी नर्सिंग्स वगैरह की पढ़ाई होगी। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देखिए कुछ जो मेडिकल इंस्टीट्यूट्स हैं उनको अपग्रेडेड किया गया है, आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। जोधपुर नवीन डेंटल कॉलेज की स्थापना की जाएगी जो आर यू एच एस के अधीन है। पुनरुत्थान किया जाएगा जय जयपुर डेंटल कॉलेज का और जोधपुर में नए डेंटल कॉलेज की स्थापना की जाएगी। प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र और सब सेंटर्स के लिए 600 करोड़ रुपए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र या जो भी जिला अस्पताल इन सब के लिए दिए जाएंगे। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों रोजगार की बात कर लेते हैं कि क्या कुछ यहाँ पर होगा। इसके अलावा संविदा कर्मियों को क्या कुछ मिला है वो भी आप लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए सबसे अच्छी बात, अंग्रेजी मीडियम के स्कूल खोले जाएंगे और इसमें दस हज़ार अंग्रेजी माध्यम के शिक्षक भर्ती किए जाएंगे। दो हज़ार स्कूल खोले जाएंगे इंग्लिश मीडियम के, जिनमें से एक हज़ार स्कूल जो है ग्रामीण एरिया में और एक हज़ार स्कूल शहरी एरिया में। ये अच्छा निर्णय है दोस्तों अपने आप में, आपका चाहे व्यू कुछ भी रहे, लेकिन हमने इसको वृहद तरीके से पढ़ा है, ठीक है। और उसके बाद आप लोग को जानकारी यहाँ पे दी जा रही है। 19 पेज पे मैं लेके चलता हूँ आप लोगों को। यहाँ पर देखिएगा आप लोग जो है, ये देखिए जो राज्य सरकार के कर्मचारी हैं, राज्य, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खेल प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए ऑन ड्यूटी जाएंगे, उनको पदक जीतने पर समकक्ष पद पर राज्य में नियुक्ति दी जाएगी। ये अच्छा फैसला जो खेल कोटे से लगे हैं उनके लिए। और यहाँ पर देखिए विभिन्न अल्प आय वर्ग के युवा दिल्ली में विभिन्न कोचिंग और कैरियर काउंसलिंग में, यानी कि दिल्ली में कोई रह के कोचिंग करना चाहेगा तो उसको भी यहाँ पर सुविधा मिलेगी नेहरू यूथ ट्रांजिट हॉस्टल की। तो ये दिल्ली में बनाया जाएगा, उदयपुर हाउस में 300 करोड़ की लागत से 500 युवक युवती उसमें रह सकेंगे और 250 कमरे का निर्माण यहाँ पर होगा। इसके अलावा दोस्तों एक और अपडेट है इसमें, ऐसी महिलाएँ जो वर्क फ्रॉम होम अपने परिवार की आजीविका में योगदान दे सकते हैं, उनके लिए मुख्यमंत्री work from home job work योजना प्रस्तावित होगी। इस पर 100 करोड़ का व्यय होगा और बीस हज़ार महिलाओं को इसका लाभ यहाँ पर मिलेगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर दोस्तों भर्तियों की रिगार्डिंग देख लेते हैं। सरकार देखिए यहाँ पर दोस्तों समयबद्ध और पूर्ण तरीके से भर्ती कराने के लिए कटिबद्ध है। रीट सहित विभिन्न भर्तियों के लिए द्विस्तरीय पात्रता और चयन युक्त प्रणाली प्रस्तावित है। हाल ही में गोपनीयता भंग होने के कारण रीट रद्द करनी पड़ी थी। अब रीट का जो आयोजन है जुलाई 2022 में होगा। इसमें क्या होगा, जो इस बार जिन्होंने फॉर्म की जो फीस जमा कर दी थी, इस बार फॉर्म अप्लाई किया था, उनसे रीट में आवेदन का पैसा नहीं लिया जाएगा, यानी कि 400-500 जो शुल्क था वो यहाँ पर आप लोगों से नहीं लिया जाएगा। ठीक है, रीट में जो पदों की संख्या है बत्तीस से बढ़ाकर बासठ हज़ार कर दी गई है। भर्ती परीक्षाओं में जो अनियमितता हो रही है, जो पेपर लीक हो रहा है, फर्जीवाड़ा हो रहा है, उसके लिए एसओजी में एंटी चीटिंग सेल, यानी कि एसओजी जो है स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप में एंटी चीटिंग सेल का गठन किया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देखिए सरकार ने कहा है एक लाख से अधिक युवाओं को नौकरी दे दी है और एक लाख पच्चीस हज़ार पदों पर भर्तियाँ प्रक्रियाधीन है। और इन्होंने कहा है कि पूर्व के सरकार में पाँच वर्ष में लगभग दो लाख पदों पर घोषणा की गई, भर्तियां की गई थी। तो यहाँ पर देखिए अब आप लोगों का कहना होगा कि एक लाख भर्तियां कब कब दे दी, कहाँ दे दी, किसको दे दी। तो दोस्तों ये डेटा है, बिल्कुल भी फेक नहीं है। सरकार ने इतनी नौकरियाँ दी हैं जिनमें से मोटा मोटी तौर पर पुलिस की भर्ती आप लोग जोड़ सकते हैं, नर्सिंग डिपार्टमेंट की बारह हज़ार आप लोग जोड़ सकते हैं, छब्बीस हज़ार लेवल फर्स्ट को यहाँ पर सरकार ने नियुक्ति दी थी, सेकंड ग्रेड को नियुक्ति दी थी, फर्स्ट ग्रेड को दी थी, डॉक्टर्स को दी थी, इसके अलावा पशुधन सहायक को नियुक्ति दी थी। ठीक है दोस्तों, पीटीआई को नियुक्ति दी गई थी और काफ़ी सारी जो वैकेंसी हैं दो हज़ार डॉक्टर्स को नियुक्ति दी गई थी। तो एक लाख पद ये ज़्यादा ही होते हैं कम से कम। ठीक है, तो इसमें कोई शंका या संशय नहीं होना चाहिए कि सरकार ने एक लाख पद कौन से लोगों को नौकरियाँ दे दी। अठहत्तर सौ सी एच ओ को आप लोग जोड़ सकते हैं जिनको भी नौकरी दी गई थी। तो ये पूरा जो है एन टी टी का भी जो दिया गया था, ठीक है, तो काफ़ी सारी ऐसी भर्तियां हैं जिनको सरकार ने एक लाख से ज़्यादा ही जाएगी ये संख्या। अब सरकार का कहना है कि एक लाख पच्चीस हज़ार पदों पर भर, भर्ती प्रक्रियाधीन है और एक जो आगामी जो वर्ष हैं उनमें एक लाख पदों पर और भर्तियां की जाएंगी। यानी कि इन्होंने एक लाख पदों का वर्गीकरण नहीं बताया कि किस विभाग में कितने पद आएंगे। तो ये बा-, बात है कि एक लाख पदों पर आएगी ये जो भर्तियां हैं। अब इसके अलावा दोस्तों हम साठ पेज पे आप लोग को लेकर के चलते हैं और बताते हैं कि संविदा कर्मियों के लिए क्या कुछ किया गया है।
तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, अच्छा यहाँ पर बजट है, लेकिन बजट अच्छा तब होगा जब समय पर युवाओं को रोजगार मिलेगा, समय पर भर्तियाँ पूरी होंगी और समय पर इनको इम्प्लीमेंट किया जाएगा, तब जा कर के होगा। बाकी और लिहाज से हम देखा जाए तो ये ओवरऑल ठीक बजट है, ठीक है। साठ पेज पे मैं आपको ले चलता हूँ जहाँ पर संविदा कर्मियों के मानदेय में वृद्धि यहाँ पर की गई है बीस प्रतिशत के साथ, ठीक है। तो ये अच्छा निर्णय है सरकार का। अब बाद में आपको नर्सिंग पैरामेडिकल का बताता हूँ दोस्तों, पहले एक बार अपडेट या आप लोग देख लीजिए, ठीक है। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर ये देखिए सातवें वेतन आयोग का जो है उसके बारे में भी यहाँ पर कहा गया है, उसको भी यहाँ पर इम्प्लीमेंट किया जाएगा सातवें वेतन आयोग का। इसके अलावा प्रमोशनल जो पोस्ट हैं उनको बढ़ाया जाएगा। सबसे बड़ी बात, जो राज्य सरकार के जो कर्मचारी हैं उनको प्रमोशनल जो पोस्ट होती हैं प्रमोशन वाली, उनको इम्प्लीमेंट किया जाएगा, उनकी संख्या बढ़ाई जाएगी ताकि और लोगों को प्रमोशन मिल सके। तो यहाँ पर देखिए, इसके अलावा एसीपी यानी कि अश्योर्ड कैरियर प्रोग्रेशन संबंधी विसंगति उत्पन्न हो गई थी, इसको भी समाधान कर दिया गया, नेक्स्ट नेक्स्ट ग्रेड पे में बहाल कर दिया जाएगा। यहाँ पर एक हज़ार करोड़ का इससे अतिरिक्त बाहर पड़ेगा सरकार पे। देखिए यहाँ पर प्रमोशनल पोस्ट में वृद्धि करने की घोषणा की जाती है। इससे विभिन्न सेवा योजनाओं, पशुपालन अधीनस्थ, राजस्थान अधीनस्थ कार्यालय, मंत्रालयिक सेवा, कृषि अधीनस्थ सेवा, राजस्थान अभियांत्रिकी सेवा, आरएसी, पुलिस वायरलेस इत्यादि की समस्या का निराकरण हो सकेगा। और एनपीएस की जगह आपको पता ही है ओल्ड पेंशन स्कीम यहाँ पर सरकार ने लागू कर दी है। ये अच्छा डिसीजन है, सबसे अच्छा डिसीजन मैं यही कहूँगा इस बजट का। इसके अलावा दस हज़ार होमगार्ड्स यहाँ पर भर्ती किए जाएंगे और संविदा कर्मियों के हितों के लिए विशेष कदम उठाया गया है। इन्होंने बताया है मुख्यमंत्री ने कि 11 जनवरी 2022 को Rajasthan contractual hiring to civil post rules 2022 लागू किए गए हैं। इसी के साथ पूर्व में कार्यरत संविदा कार्मिकों को स्क्रीनिंग कर इन नियमों के तहत लाया जा रहा है। इन्होंने कहा है कि प्रदेश के विभिन्न विभागों में कार्यरत मानदेय कर्मचारी, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, सहायिका, आशा सहयोगिनी, प्रेरक, mid day meal, cook helper, लांगरी, ग्राम रोजगार सहायक, ग्राम पंचायत सहायक, शिक्षाकर्मी, पैरा टीचर, रैक्सको आदि कर्मी जिसके मानदेय में प्रतिवर्ष वृद्धि का प्रावधान नहीं है, उनके मानदेय में भी एक अप्रैल 2022 से 20 प्रतिशत वृद्धि किए जाने की घोषणा की जाती है। यानी कि जो ये ये कर्मचारी हैं जो लगे हुए हैं, लांगरी हो चाहे आंगनबाड़ी कार्यकर्ता हो, सहायिका हो, सहयोगिनी हो, मिड डे मील हो, ठीक है, पैरा टीचर्स हो, शिक्षाकर्मी हो, रैक्सको कर्मी हो, इनको 20 प्रतिशत जो मानदेय है वो यहाँ पर बढ़ाया जाएगा। हालांकि जो कॉन्ट्रैक्चुअल रूल थे उसमें 10 प्रतिशत का उल्लेख किया गया था, लेकिन यहाँ पर सीएम ने 20 प्रतिशत वृद्धि की बात कही है, सालाना ये यहाँ पर वृद्धि की जाएगी दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा देखिए एक और यहाँ पर है जो नगरीय निकाय हैं और पंचायत राज यानी कि पंच सरपंचों को जो पैसा मिलता था, ये जो प्रति इनकी बैठक का या मानदेय प्रति माह का, उसमें भी 20 प्रतिशत वृद्धि की घोषणा की गई है, ठीक है दोस्तों। तो ये था आप तो ये तो आप लोगों ने देख लिया होगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों, अब क्या हुआ कि नर्सिंग की भर्तियों की घोषणा क्यों नहीं की? दोस्तों एक लाख पोस्ट हैं, वो एक लाख पोस्ट हैं जिन पर सरकार भर्ती करेगी, उसमें ये नहीं बताया गया है कि एक लाख पोस्ट ये होंगी। इसलिए हाँ ये ज़रूर है कि क्लैरिफिकेशन इसमें हो जाता तो पता चल जाता कि क्या मेडिकल विभाग में भर्तियाँ होंगी या नहीं होंगी, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। इनको बताया गया एक लाख संख्या बताई गई है, एक लाख पच्चीस हज़ार पे भर्ती प्रक्रियाधीन बताई गई है। तो ये संख्या है जो ये काफ़ी है और ऐसा नहीं है कि बजट में घोषणा नहीं की तो भर्तियाँ ही नहीं आएंगी। ये बिल्कुल आधा अधूरा सच है। बजट में घोषणा कर देने से वो चीज़ें नहीं हो जाती है, नहीं करने से वो चीज़ें नहीं हो पाती। तो आप लोग बिल्कुल भी टेंशन ना लें, कुछ दिनों के अंदर क्लैरिफिकेशन आ जाएगा। और बजट में घोषणा नहीं की गई तो इसका मतलब ये नहीं कि भर्तियां ही नहीं होंगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। पहले भी सरकारों ने कई बार घोषणाएं नहीं की, लेकिन फिर भी भर्तियां आती हैं। तो भर्तियां आती हैं, हम उम्मीद कर सकते हैं कि भर्तियां नर्सिंग को मिलेंगी, पैरामेडिकल्स की भी आएंगी। वो अपना अपना काम है, वो चलता रहेगा, लेकिन बजट से आप लोगों को चिंता करने की, घबराने की आवश्यकता नहीं है। इसके अलावा एक और चीज़ था, कोविड हेल्थ असिस्टेंट, कोविड स्वास्थ्य सहायक, इनका भी कहना है कि भाई हमारे लिए बजट में कुछ नहीं किया गया। दोस्तों बजट में इसलिए नहीं किया गया कि सरकार, आपने धरना प्रदर्शन किया, सरकार की नज़रों में गया, ज्ञापन लिया गया, और दोस्तों जो कुछ करना सरकार को करना है। तो बजट कोई ब्रह्मास्त्र नहीं है, मैंने वीडियो के शुरू में भी कहा था और अंत में भी कह रहा हूँ, ये कोई ब्रह्मास्त्र नहीं है कि इसमें जो घोषणा हो गई वो सारी की सारी चीज़ें सही हैं और एक तरीके से ये वैलिड हो जाती हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है, सरकार कभी भी डिसीजन ले सकती है, कभी भी निर्णय ले सकती है। सरकार पूर्णतः फ्री है, पूर्णतः सर्वे सर्वा है, वो जब भी चाहें जब डिसीजन ले सकते हैं। इसलिए कोविड हेल्थ असिस्टेंट हो, नर्सिंग कर्मी हो, पैरामेडिकल कर्मी हो, तो बिल्कुल भी चिंता ना करें कि भाई बजट में घोषणा नहीं की गई तो हमारी भर्ती नहीं आएगी, ऐसा बिल्कुल भी सच नहीं है, ऐसा मेरा मानना है। बाकी अगर आप मेरी बातों से सहमत नहीं हैं तो दोस्तों कोई बात नहीं, शालीनता के साथ कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद आप सभी का। और ओवरऑल अगर हम बजट की बात करें तो जो हमारे साथी हैं युवा, उनको नौकरियां मिलें, ये उनको जब नौकरियां एक लाख सवा लाख जो सरकार घोषणा करी वो मिल जाएंगी तो हम इस बजट को पूरा अच्छा मान लेंगे। एक साल जो अगले साल जो बजट है उससे पहले ये नौकरियां मिल जाएं हमारे युवा साथियों को, भाई बहनों को, तो हम मान लेंगे कि यह बजट बहुत अच्छा है। फ़िलहाल के लिए इस बजट में मुझे जो अच्छा लगा वो सबसे ओल्ड पेंशन स्कीम, चिरंजीवी योजना और कृषकों के लिए भी काफ़ी चीज़ें, सारी चीज़ें यहाँ पर की गई हैं, वो भी यहाँ पर अच्छा ही है। ओवरऑल है अच्छा, लेकिन सारी की सारी घोषणाओं को अगर सरकार पूरा करेगी, धरातल पर उतारेगी, तो ये बहुत अच्छा बजट अपने आप में। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।